नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार ने पहली कैबिनेट बैठक में जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा बहाल किए जाने का प्रस्ताव पारित किया। मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला अब जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर दर्जा बहाल करने का आग्रह कर सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि उमर सरकार ने पहली कैबिनेट बैठक में स्वास्थ्य, शिक्षा और बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करने पर जोर दिया। झारखंड चुनाव की तारीख का ऐलान होने के बाद से राज्य का सियासी पारा हाई चल रहा है, लगातार प्रचार प्रसार चल रहा है। तो वहीं इसी बीच प्रदेश के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने कहा कि 81 की 81 विधानसभा सीटों पर झारखंड की जनता बीजेपी के झूठ, अहंकार और साजिश को डब्बे में बंद करने का काम करेगी। समान नागरिक संहिता लागू होने के बाद आम लोगों के उत्तराधिकार से जुड़ा एक और बड़ा बदलाव नजर आएगा। संतान की मृत्यु होने पर माता पिता भी उसकी चल अचल संपत्ति में हिस्सेदार रहेंगे, वरना अभी जो उत्तराधिकार कानून है उसके तहत पति की मृत्यु के बाद बैंक बैलेंस, संपत्ति आदि पत्नी को ही मिलती है। इससे माता पिता बेसहारा रह जाते हैं। ये विसंगति यूसीसी आने पर समाप्त हो जाएगी। हरियाणा सरकार ने मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के मुख्य प्रधान सचिव राजेश खुल्लर की नियुक्ति पर रोक लगा दी है। उनकी नियुक्ति के आदेश शुक्रवार रात को जारी हुए हैं। सरकार ने उन्हें कैबिनेट रैंक का दर्जा भी दिया था, मगर इस आदेश के कुछ देर बाद हरियाणा सरकार ने उनकी नियुक्ति को अगले आदेश तक रोक दिया। आगामी झारखंड विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा नेता प्रतुल शाहदेव ने झारखंड में एनडीए की सरकार बनने पर विश्वास जताया और कहा कि गठबंधन राज्य में सबसे मजबूत स्थिति में है। उन्होंने आगे राज्य में सीट बंटवारे पर बात की और कहा कि जरूरत पड़ने पर एनडीए के सहयोगी आखिरी समय में सीटों की अदला बदली करने के लिए तैयार है। और उन्होंने हेमंत सोरेन की सरकार को झारखंड के इतिहास की सबसे भ्रष्ट सरकार बताया। छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता भूपेश बघेल ने कहा कि उन्हें आगामी महाराष्ट्र चुनावों के लिए पर्यवेक्षक चुना गया है। उन्होंने आगे कहा कि महाराष्ट्र के सभी पर्यवेक्षकों की एक बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें सीट बंटवारे को लेकर चर्चा होगी। मुझे महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए पर्यवेक्षक के रूप में नामित किया गया है। आज महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए सभी पर्यवेक्षकों की बैठक बुलाई जाएगी। दिल्ली की मेयर शैली ओबराय एक्शन मोड में नजर आ रही हैं। उन्होंने एमसीडी कमिश्नर को एक नोटिस जारी कर दिवाली से पहले राजधानी को स्वच्छ और सुंदर बनाने का आदेश दिया है। दिवाली से पहले दिल्ली में जगह जगह पर लगे होर्डिंग्स, वॉलपेपर, स्टिकर को हटवाने का आदेश दिया गया है। आदेश के तहत एमसीडी कमिश्नर को प्रोहिबिशन का डिफेंसमेंट का प्रॉपर्टी एक्ट 2007 के तहत कार्रवाई करने के निर्देश हैं। कंगना रनौत की फिल्म इमरजेंसी को लेकर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी और सिंह साहिबान फिल्म के रिलीज का विरोध कर रहे हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म में सिखों को गलत तरीके से पेश किया गया है और सिखों की छवि को धूमिल करने का प्रयास है।
जम्मू कश्मीर की पहली विधानसभा के लिए निर्वाचित विधायक 21 अक्टूबर को शपथ लेंगे। उपराज्यपाल द्वारा मनोनीत प्रोटम स्पीकर मुबारक गुल उन्हें शपथ दिलाएंगे। स्पीकर पद की रेस में अब्दुल रहीम राथर का नाम सबसे आगे है। विधानसभा का सत्र नवंबर के पहले सप्ताह में बुलाया जा सकता है। पश्चिम बंगाल के नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी ने 2008 में सिंगूर में टाटा मोटर्स के नैनो कार संयंत्र से बाहर निकालने को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की आलोचना की और कहा कि पश्चिम बंगाल के लोगों से भाजपा का वादा है कि अगर वे भाजपा को लाते हैं, राज्य में सत्ता में आने के बाद वो टाटा समूह को ले आएंगे।